गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम करेंगे WORKSHEET नंबर 35 जो है CLASS6-8 के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं और मेरी दीदी फल बहुत चाव से खाते हैं। हम अनानास, मौसमी, जामुन, लीची आदि फल ज़रूर खाते हैं क्योंकि इनमें विटामिन सी होता है। अब इन बच्चों को जो है फल फ्रूट्स जो है बहुत पसंद है, तो वो बहुत चाव से फ्रूट खाते हैं और ये अनानास, मौसमी, जामुन, लीची आदि ऐसे फल खाते हैं जिनमें विटामिन सी मिलता है, जो हमें बीमारियों से बचने में मदद करता है। विटामिन सी जो है हमें बहुत सारी बीमारियों से बचने में हेल्प करता है और आजकल जो बीमारी चल रही है कोरोना, उससे भी बचने के लिए विटामिन सी जो है हमें डॉक्टर्स बोलते हैं लेने के लिए। पापा रेट लिस्ट से देखकर हमसे कई सवाल पूछते हैं। अब फ्रूट्स जो हैं उनकी रेट लिस्ट है कि कौन कितने रुपए किलो मिलता है, कितना प्राइस है उनका, तो उस रेट लिस्ट को देखकर उनके पापा उनसे बहुत कुछ सवाल पूछते हैं और जिनको सॉल्व करने में इनको बहुत मज़ा आता है। ये रेट लिस्ट यहाँ पर नीचे दी गई है, ये देखिए जैसे यहाँ पर बताया गया है। पपीता पैंतीस रुपये किलो, कि एक किलो पपीता पैंतीस रुपये का मिल रहा है। लीची सत्तर रुपये किलो है, मौसमी चालीस रुपये किलो है, अनार नब्बे रुपये किलो, सेब एक सौ बीस रुपये किलो, आम चालीस रुपये किलो, अमरूद पच्चीस रुपये किलो और अनानास अस्सी रुपये किलो। अब इस रेट लिस्ट को देखकर उनके पापा उनसे कुछ क्वेश्चंस करते हैं, तो चलिए हम उन क्वेश्चंस को भी देख लेते हैं और इनको सॉल्व करते हैं। पहला प्रश्न है हमारा कि दो किलो आम और एक किलो सेब का कुल मूल्य कितना है। अब हमने यहाँ देखा था रेट लिस्ट में, तो पहले हम देखते हैं कि आम का मूल्य कितना है और एक किलो सेब का मूल्य कितना है। आम जो है हमारा यहाँ पर है कि आम हमारा है चालीस रुपये किलो और दूसरा सेब, सेब हमारा है एक सौ बीस रुपये किलो। अब आम जो है हमसे पूछा गया है कि दो किलो आम, तो चालीस रुपये का एक किलो है, तो दो किलो कितने के होंगे, तो चालीस गुना में दो हम करेंगे बराबर आ जाएगा अस्सी, यानी कि दो किलो आम कितने रुपए के हो जाएंगे, अस्सी रुपये के। इसे हम ऐसे भी कर सकते हैं कि चालीस जमा चालीस, तो अस्सी रुपये के हमारे आम हो जाएंगे। और सेब हमारे कितने के हैं, एक किलो एक सौ बीस रुपये के। तो जब हमसे पूछा है कि कुल मूल्य, मतलब हमें इसको जमा करना होगा। जब हम इनको जमा करेंगे तो हमारा आंसर हमें मिल जाएगा। देखिए अस्सी दो किलो आम का रेट और एक सौ बीस एक किलो सेब का, तो ज़ीरो आठ और दो दस, यहाँ पर एक कैरी, एक और एक दो, तो मतलब दो किलो आम और एक किलो सेब हमें दो सौ रुपये के मिलेंगे। इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करना है वो भी हम देख लेते हैं।
इसे सॉल्व करने के लिए हम ऐसे लिखेंगे। पहले हमने क्वेश्चन लिख लिया है यहाँ पर कि दो किलो आम और एक किलो सेब का कुल मूल्य कितना है। तो दो किलो आम का मूल्य बराबर हमारा कितना हो जाएगा, चालीस गुना में दो, अस्सी रुपये हमारा आ जाएगा। अब एक किलो सेब का मूल्य हमारा एक सौ बीस रुपये हो जाएगा। तो दो किलो आम और एक किलो सेब का मूल्य कितना होगा, अस्सी जमा में एक सौ बीस, दोनों को जमा करेंगे तो दो सौ रुपये हमारा आंसर आ जाएगा। तो दो सौ रुपये हमारा आंसर आ गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि पापा ने 600 ग्राम लीची कितने रुपए में खरीदी। यहाँ पर हमें लीची का रेट दिया हुआ है कि एक किलो लीची हमें कितने में मिलती है, सत्तर रुपये प्रति किलोग्राम। अब हमसे क्वेश्चन में तो 600 ग्राम पूछा है, लेकिन यहाँ पर हमें एक किलो का रेट दिया है। तो हमें इसके लिए जानना ज़रूरी है कि एक किलो में हमारे पास एक हज़ार ग्राम होते हैं, कि एक किलोग्राम में एक हज़ार ग्राम होते हैं। तो चलिए इस क्वेश्चन को भी हम सॉल्व करते हैं। इसको सॉल्व करने के लिए ऐसे हम करेंगे क्वेश्चन को। पापा ने 600 ग्राम लीची कितने रुपए में खरीदी? एक किलोग्राम लीची का मूल्य कितना है हमारा, सत्तर रुपये। तो एक ग्राम लीची का मूल्य निकालने के लिए हम क्या करेंगे, क्योंकि हमें पता है कि एक किलोग्राम में एक हज़ार ग्राम होते हैं, तो सत्तर बटे में एक हज़ार ग्राम, तो हमसे हमारा जो है ये हो जाएगा एक ग्राम लीची का मूल्य। अब उसके बाद 600 ग्राम लीची का मूल्य निकालने के लिए जब हमें एक ग्राम किसी भी एक चीज़ का मूल्य पता होता है तो उससे ज़्यादा की निकालने के लिए हम उसको गुना कर देते हैं उतने ही चीज़ से। तो यहाँ हमारे 600 ग्राम लीची का मूल्य निकालने के लिए सत्तर बटे में एक हज़ार गुना में 600 हम करेंगे तो हमारा मूल्य निकल जाएगा 600 ग्राम का। एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कट जाएगी, दूसरी ज़ीरो से दूसरी ज़ीरो कट जाएगी और इस वाली ज़ीरो से ये वाली ज़ीरो कट जाएगी। तो अब हमारे पास बचा है सात और छः, इन दोनों को हमें गुना करना है। तो सात और छः को गुना करने पे सेवन सिक्स फोर्टी टू या फिर सात छः के बयालीस, तो छः सौ ग्राम लीची का मूल्य कितना हो जाएगा, बयालीस रुपये। थर्ड क्वेश्चन है हमारा, अनार की कीमत अमरूद की कीमत से कितनी अधिक है। जब भी हमें किसी भी चीज़ से कोई भी चीज़ अधिक पूछी जाती है तो इसका मतलब हमें बड़े नंबर में से छोटे नंबर को घटाना होता है। अब हमें यहाँ पूछा गया है कि अनार की कीमत अमरूद की कीमत से कितनी अधिक है। अब एक किलो अनार जो है हमारा है नब्बे रुपये प्रति किलोग्राम और अमरूद है पच्चीस रुपये। तो नब्बे रुपये में से एक किलो अमरूद के प्राइस में से हम, सॉरी अनार के प्राइस में से एक किलो अमरूद का प्राइस को घटा देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा यहाँ पे पाँच और ये आ जाएगा छः, पैंसठ रुपये। मतलब कितना अधिक है अनार का प्राइस अमरूद के प्राइस से? पैंसठ रुपये ज़्यादा है। तो इसको लिखेंगे कैसे वो भी देख लेते हैं। अनार की कीमत, एक किलो अनार की कीमत कितनी है? नब्बे रुपये। और एक किलो अमरूद की कीमत पच्चीस रुपये। अनार और अमरूद की कीमत में अंतर कितना होगा? नब्बे घटा में पच्चीस, जैसे मैंने आपको वहाँ सॉल्व करके दिखाया था, नब्बे में से हमने पच्चीस को घटाया तो पैंसठ रुपये आ गया। तो अनार की कीमत अमरूद से पैंसठ रुपये ज़्यादा है। फिफ्थ क्वेश्चन है हमारा, पाँच किलो अनानास का मूल्य बताइए। अब पाँच किलो अनानास का मूल्य बताने के लिए पहले हमें एक किलो अनानास का मूल्य पता होना चाहिए। अब एक किलो का हमारा कितना रेट है? अस्सी। अब अस्सी एक किलो का है तो पाँच करने के लिए हम उसको गुना कर देंगे पाँच से। एक किलोग्राम के रेट को पाँच से गुना करेंगे तो पाँच गुना ज़ीरो ज़ीरो और पाँच अठे चालीस, तो पाँच किलो अनानास का रेट कितना हो जाएगा, मूल्य कितना हो जाएगा? चार सौ रुपये। तो इसे लिखेंगे कैसे ये भी देख लेते हैं बच्चों। एक किलोग्राम अनानास का मूल्य अस्सी रुपये, तो पाँच किलोग्राम अनानास का मूल्य कितना हो जाएगा? अस्सी गुना में पाँच, जो कि हमारा आ जाएगा चार सौ रुपये। I hope बच्चों आपको ये वीडियो समझ आई होगी। अगर वीडियो आपको समझ आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आगे आने वाली WORKSHEET की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thanks for watching friends.